नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं दीपावली की रात की। भूल से भी ना करें ये चार काम। वो काम कौन-कौन से हैं, आइए हम जानते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो दीपावली का दिन, वैसे आज धनतेरस है, कल है छोटी दीपावली, जिसे हम नरक चतुर्दशी भी कहते हैं और रूप चौदस भी कहते हैं। इस दिन दोस्तों उपटन लगा के स्नान करना चाहिए, इससे सौंदर्य बढ़ता है, स्वास्थ्य अच्छा रहता है। अगर आप लंबे समय से बीमार हैं, आपके घर में कोई है जो आ, बीमार चल रहा है, तो फिर आप क्या करेंगे? अगर आप आज रात में चंद्रमा की रोशनी में जल रखते हैं और जल में पांच चीज़ें वैसे डालने की है, कोई एक चीज़ भी आप डाल देंगे तो काम चल जाएगा। उन पांच चीज़ों में है चंदन, गुलाब की पंखुड़ी, दूध, शहद और थोड़ा सा गुड़। तो आप इतने सारे तो नहीं डालना है, एक आपकी इच्छा, थोड़ा सा कुछ भी डाल दीजिएगा, एक काम चल जाएगा। अगर आप आज डाल रखते हैं तो फिर सुबह स्नान कर लीजिए, और अगर अगर आप आज चूक गए, नहीं रख पाए हैं जल, तो फिर आप ऐसे कीजिएगा, कल रात में रख के जल को और फिर उस जल से आप रात में ही, वैसे रात में तो स्नान नहीं करनी चाहिए, पर आप फिर भी हल्के से उस जल से अपने आप को ऊपर से छींटे डाल सकते हैं, जिससे कि लगे कि हाँ हमने डाल दिया, अब हम फ्रेश हो चुके हैं। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। आप एक तरह से ये टोटका है, आप कीजिए, आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। अगर आपके घर में कोई है जो लंबे समय से बीमार है, आपके माँ है, बहन है, कोई भी हो सकती है या जेंट्स भी हो सकते हैं, तो आप ये वाला उपाय ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, दीपावली की बात करें तो आप दीपावली के दिन पहले तो आप जब कल छोटी दीपावली है, इस दिन कहते हैं छिपकली देखना चाहिए। छिपकली देखना चाहिए नंबर वन। नंबर टू, सुबह सो के उठने के बाद सबसे पहले हनुमान जी का दर्शन करना चाहिए। वैसे तो हनुमान जी का दर्शन करने से कहते हैं दिन अच्छा नहीं जाता है, पर इस दिन आप हनुमान जी का दर्शन जरूर कीजिए, आपका दिन अच्छा जाएगा। अब हम बात अगर करें कि दीपावली के दिन कौन सा चार कार्य नहीं करनी चाहिए, तो उन उसमें सबसे पहला है कि रात में आपको सोना नहीं है। दीपावली के रात में कोई भी एक सदस्य जरूर जगे, पूरी रात जगे और घर का दरवाज़ा बंद ना करें, क्योंकि माँ लक्ष्मी पूरे रात विचरण करती हैं। आपके घर में प्रवेश करने का समय कौन सा है ये आपको भी नहीं पता है, इसलिए दरवाज़ा खोलकर उनका स्वागत कीजिए, एक जन जगे रहिए। दोस्तों, ये है आपका दीपावली का शुभ समय पूजन करने का। अगर आपको पूजन करने का टाइम मिल चुका है तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं मिला है तो ये टाइम है, आप नोट करके रख सकते हैं।
तो दोस्तों, पहला हमने बताया रात भर जगना चाहिए। दूसरी बात, इस दिन नॉनवेज तो दूर की बात है, आप लहसुन प्याज का भी सेवन मत कीजिएगा। अगर, क्योंकि अक्सर हमारे दर्शक लोग खाना वगैरह खा के ही शाम में पूजन करते हैं और लक्ष्मी पूजा में ऐसा विधान है, आप खा के कर सकते हैं पूजन, कोई दिक्कत नहीं है। लक्ष्मी गणेश की पूजा खा पी के भी शाम में होती है, क्योंकि पूजा करते करते तो लगभग आधी रात हो ही जाती है, इसलिए आप कर सकते हैं। तो इसलिए हम कह रहे हैं कि इस दिन आप लहसुन प्याज का सेवन मत कीजिएगा, ताकि आप सात्विक रहें, शुद्ध रहें। अगर संभव हो तो रिफाइंड में खाना बनाइए, घी में खाना बनाइए, नहीं संभव है तो कोई बात नहीं है, जैसे बनता है वैसे बनाइए, पर लहसुन प्याज मत खाइएगा। दो चीज़ हो गई। अब तीसरी बात, दीपावली के दिन लोग अक्सर अपना जतरा बनाते हैं, शायद करते हैं, ताकि पूरा साल उनका अच्छा जाए, आपका बिगड़ जाए। इसके लिए क्या करेंगे, आप पैसे कौड़ी के मामले में बिल्कुल ही स्वार्थी बन जाइएगा, चाहे धनतेरस हो या दीपावली, किसी को मत दीजिएगा। बहुत कोई कहते हैं एक्स्ट्रा मूर्ति है, एक्स्ट्रा दिए हैं दे दो। हाँ, एक्स्ट्रा दिए दे सकते हैं आप, किसी के घर जाके जला दीजिए, तेल भर के दे दीजिए। पर ये जो लोग टोटके के ख्याल से आते हैं, कुछ पैसे ले लिए, तो इस टाइप की चीज़ मत कीजिएगा। दीपावली के दिन लोग अक्सर एक दूसरे को तोहफे देते हैं, तो तोहफे में आ, सोना, चांदी आ, या फिर काले कपड़े, सिल्क के कपड़े, रुमाल, ये सभी चीज़ें किसी को गिफ्ट नहीं देनी चाहिए। साथ ही गणेश लक्ष्मी की मूर्ति तो भूल से भी मत दीजिएगा। किसी ने कह दिया कि लाइएगा, आपने ना दिया और दे दिया। वैसे आ, मिट्टी की हो या सोने चांदी की हो, कोई भी मूर्ति आपको नहीं देना है, क्योंकि लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए तो लोग साल भर इंतजार करता है। तो आप लक्ष्मी को, घर आई लक्ष्मी को किसी और को क्यों दे, मत दीजिएगा। आपके पास धन आता रहेगा, आप दूसरों की हेल्प करते रहिए, वो अलग चीज़ है, पर मूर्ति मत दीजिएगा। तो दोस्तों दोस्तों ये छोटी छोटी चीज़ों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो आपका पूरा वर्ष अच्छा जाएगा, हो सकता है आपका पूरा लाइफ अच्छा चला जाए। जैसा हमने कहा, एक चांदी का सिक्का आप पूजन करने के बाद या चांदी का आप रिंग वगैरह अगर आप पूजन में रखते हैं तो आप उसे पहनिए। हम बार बार जैसे अपनी वीडियो में बोलते हैं कि आप एक चांदी का छल्ला पहनिए, अंगूठे में पहनिए जो सबको सूट करेगा। दाहिने हाथ के अंगूठे में, बाएं हाथ के अंगूठे में आपकी इच्छा पर है, दोनों अंगूठे में भी पहन सकते हैं। इस बार आप एक चांदी का छल्ला ले ही आइए और दीपावली के दिन पूजन करने के बाद आप धारण कर लीजिए, धारण किए रहिए, आपका शुक्र मजबूत होगा, आपके जीवन में ऐश्वर्य आएगा, धन आएगा, मान सम्मान की प्राप्ति होगी, नौकरी व्यवसाय में तरक्की होगा, अपना मकान, घर, दुकान सब हो जाएगा। मात्र एक चांदी का छल्ला इतना कुछ आपको दिला रहा है, फिर ट्राई करने में क्या है, ज़्यादा तो लगेगा भी नहीं, डेढ़ दो सौ रुपये में आ जाएगा आराम से। आप इस बार ट्राई करें। दोस्तों, इस दिन अगर कोई आपसे कुछ खाने पीने का वस्तु मांगता है तो उसे दे दीजिएगा, खाना खिला दीजिएगा, कौन जानता है वो हो सकता है माँ लक्ष्मी का रूप हो। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।